बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel daily cooking. आज हम बनाएंगे halwa puri वाला मज़ेदार सा halwa, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलें ताकि हर नई वीडियो आने वाली का नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलता रहे। बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, यहाँ पे suji ली है हमने एक पाव और घी लिया हमने आधा पाव, फूड कलर चौथाई चाय का चम्मच, छोटी इलायची चार से पाँच और चीनी लेंगे हम एक पाव। चीनी और suji हमने बराबर लेनी है। पानी लेंगे हम एक लीटर। अगर suji एक पाव है तो हमने पानी एक लीटर लेना, अगर एक प्याली suji की है तो हमने इसमें चार प्याली पानी डालना। तो बनाना शुरू करते हैं। अब हम कढ़ाई में पहले घी डालेंगे। घी को हल्का सा मेल्ट करेंगे और साथ ही इसके हम डाल देंगे suji. अब हम suji को घी में फ्राई कर लेंगे। suji को हमने बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बस गोल्डन कलर देना है, इससे ज़्यादा हमने इसको फ्राई नहीं करना क्योंकि हमने इसमें अभी फूड कलर भी डालना। अगर हम इसमें फूड कलर भी डाल देंगे और इसको फ्राई भी ज़्यादा कर देंगे तो halwa हमारा अच्छा नहीं बनेगा, तो इसलिए हमने इसको हल्का गोल्डन कलर देना है। तो जब तक suji हमारी फ्राई हो रही है, हम दूसरी तरफ इसके लिए शीरा तैयार करेंगे। तो शीरा तैयार करने के लिए हमने जो एक लीटर पानी लिया था इसे हम चूल्हे पर रखेंगे। अब साथ ही इसमें डाल देंगे चीनी और साथ ही इसके हम डाल देंगे सब्ज़ी इलायची। अब इसे हम चीनी मेल्ट होने तक अच्छी तरह से पकाएंगे। जब अच्छे से इसका शीरा बन जाएगा फिर इसमें हम फूड कलर डालेंगे। तो देखिए शीरा अच्छी तरह से बन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे फूड कलर। बस दो से तीन मिनट के लिए हमने इसको पकाना है। तो देखिए शीरा हमारा रेडी हो चुका है और दूसरी तरफ suji भी हमारी फ्राई हो चुकी है। अब हमने इस शीरे को आराम आराम से suji में डालते जाना है। तो शीरा हमारा सारा डल चुका है। अब इसे हम दरमियानी आंच पे पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे क्योंकि पाँच से छः मिनट में halwa हमारा बिल्कुल रेडी हो जाएगा।
तो देखिए halwa हमारा रेडी हो चुका है। इसकी आप कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। इससे ज़्यादा हमने इसको नहीं पकाना, क्योंकि अगर हम इसको ज़्यादा पकाएंगे तो ये सख्त हो जाएगा। बस इतना ही हमने पकाना है। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसे हम बाउल में डालेंगे। तो मज़ेदार सा halwa हमने बाउल में डाल लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी बादाम और पिस्ते की गार्निश करेंगे। तो तैयार है बहुत ही मज़ेदार सा halwa puri wala halwa. इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, दुआओं में याद रखें और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।